ओफुली आप सभी को मेरी आवाज क्लियर होगी मैं वरुन अवस्ती आप सभी का जियस गुरू आने कैडमी लाइफ पर आप सभी का बहुत-बहुत सौगत करता हूँ बड़ाई इंट्रेस्टिंग सा वीडियो लेकर आया हूँ आप सभी को काफी confusion रहता है कि पुलिस की rank, badges और stars के बीच में बड़ा ही confusion रहता है तो सारा confusion इस छोटे से वीडियो में हम लोग cover कर लेंगे यहाँ पर मेरा ये वादा है आपसे कि अगले 10 minute में आपको पुलिस की किसी भी rank और badges में कोई भी confusion नहीं रह जाएगा साथ में आपको इतना ही नहीं, badges के बारे में तो मैं आपको पताऊंगा ही बताऊंगा साथ में vehicles में भी आपको बताऊंगा कि किस post में कौन सा vehicle मिलता है और इसके साथ है आपको stars का भी क्या concept है यह stars basically यह star अलग है और यह star अलग है ठीक है? तो इन दोनों का concept आपको अलग से बताऊंगा तो सबसे पहले आप सभी को बता दूँ Unacademy पर किसी भी subscription के लिए आप use कर सकते हो ये मेरा referral code है वरुन777 इसका use करके आप कोई भी subscription ले सकते हो और 10% discount आपको Unacademy पर मिल जाएगा चलिए स्टार्ट करते हैं session को और हम लोग छोटी rank से लेकर सबसे बड़ी rank तक पहुँचेंगे ठीक है सबसे छोटी rank के अगर हम बात करें तो सबसे छोटी rank कहलाती है constable गाइस अगर constable की बात करें तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि आप इधर देखो ये जो आपके तीन badges है ये तीन badges आपके constable के define किये गए है लेकिन इन में से जो सबसे छोटी post होती है ये होती है constable तो ये आपके सामने constable की picture है आप देख रहो constable पे ये वाला badge होता है जिस पे कुछ भी strip नहीं होगी लाइक आप देख रहो यहाँ पर कोई भी strip नहीं है सिर्फ और सिर्फ राज्य का नाम यहाँ पर लिखा होगा अगर Mumbai police है तो Mumbai police लिखा होगा उत्तरवदेश police है तो उत्तरवदेश police लिखा होगा अब देखो यहाँ पर भी एक चीद आपके बता दू जो मुंबई पुलिस है केवल महरास्टा की जो पुलिस है वो महरास्टा पुलिस ही यहाँ पर इस तरीके की कैप पहनती है बाकी जितने भी कॉंस्टेबल होंगे हर राज जिके वो सारे कॉंस्टेबल गोल वाली टोपी पहनेंगे तो goal वाली टोपी और महरास्टा का concept अलग है महरास्टा का concept कुछ चीदों में बिल्कुल different है वो मैं आपको बताऊंगा एक जगे नहीं कई जगे है ये different concept तो मैंने आपको क्या बताए कि constable में आपको ध्यान रगना है कोई start नहीं है केवल यहाँ पर estate का नाम है constable का badge ये badge इसके यहाँ पर लगा होता है ठीक है कहाँ पर इसके बाजू में लगा होगा लेकिन अगर वो सभी राज्यों का होगा दूसरे राज्यों का होगा तो वहाँ पर उसके बाजू में ऐसे करके ये दो V बने होंगे ये वाला ठीक है लेकिन अगर उसी जगह अगर वो महरास्ट का है तो ध्यान रखना है बाजू में ये दो नहीं बने होंगे उस case में क्या होगा उसके पास shoulder में ये दो step लगे होंगे पीले कलर के तो ये difference है another state के senior constable और महरास्टा के senior constable में इसके बाद आजाते हैं इससे उपर की post है head constable guys head constable के ये 3 step होते हैं यहाँ पर ये 3 V वाले step है अगर बाकी सभी राज्यों का head constable है तो उसके बाजू में यहाँ पर इस तरीके से 3 V होंगे अगर महरास्टा का constable है तो ध्यान रखना बाजू में ये V नहीं आपको मिलेंगे सिर्फ महरास्टा का tag मिलेगा लेकिन ये 3 step आपको कंदे पर मिलेंगी पीले रंकी साथ में topi का भी फर्क रहता है जो कि मैंने already आपको बताया हुआ है चाहे constable हो चाहे senior constable हो चाहे head constable हो अगर वो महरास्टा का constable है तो उसकी topi इस तरीके की होगी और अगर वो अन्य राज्यों का constable है तो gold topi होगी इसके बाद head constable के बाद जो आपकी post आती है वो आती है assistant sub inspector इसको ASI बोलते हैं देखो assistant sub inspector जो होता है इसको एक star मिलता है और साथ में एक star के नीचे यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि red और blue color की पट्टी होती है यहाँ पर red और blue strip जरूर होगी और उसके नीचे उस राज्य का नाम होगा जैसे यहाँ पर उत्तर पदेश पुलिस लिखा हुआ है तो यह कौन है यह है ASI assistant sub inspector sub inspector का assistant है इसके बाद इससे उपर की post होती है SI sub inspector ultimately आप यह बोल सकते हो कि 42 ग्रेट पेपर पहली जौब यही है तो यह जो sub inspector होता है यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ASI है ASI में बस आपको क्या करना है यहाँ पर एक star था यहाँ पर दो star हो जाएगा SI में तो आप sub inspector देख रहे हो यह map उसे लिखा हुआ है मतलब की मद्य पदेश पुलिस लिखा हुआ है अब यहाँ पर इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो उत्तर पदेश पुलिस लेकिन दो star है और साथ में red और blue दोनों यहाँ पर step है red और blue दोनों step यहाँ पर भी है केवल star का फरक है इसके बाद sub inspector के बाद आता है assistant inspector देखो सबसे यादा confusion पता है लोगों को इसी में रहता है assistant inspector और inspector में इनमें difference क्या है कई लोगों को यह पता ही नहीं होता है कि assistant inspector होता भी है या नहीं होता है या फिर कई लोग यह आपको बोलेंगे आप बताना चाहोगे कि assistant inspector तो कई लोग बोल देते हैं कई बार कि assistant inspector नाम की कोई post ही नहीं होती मैं बताता हूँ actually confusion का होता है अगर हम सभी state की बाद करें जितने भी राज्य है महारास्टा को छोड़ कर तो सीधे वहाँ पर सभ इंस्पेक्टर के बाद आपका प्रमोशन कहां पर होता है मतलब महारास्टा को छोड़ के हर राज्य में असिस्टेंट इंस्पेक्टर की पोस्ट सिर्फ और सिर्फ महारास्टा के अंदर है अब अगर असिस्टेंट इंस्पेक्टर की पोस्ट की बाद करें महारास्टा के अंदर तो इसको तीन स्टार मिलते हैं अभी आपने देखा सब इंस्पेक्टर को दो स्टार थे इसको एक स्टार और बढ़ जाएगा लेकिन यहाँ पर एक फर्क है राज्य का नाम तो लिखा रहेगा महारास्ट पुलिस सेवा लेकिन साथ में आप देख रहे हो जो दो स्टेप लगे थे रेड और ब्लू इसके में सिर्फ एक स्टेप लगा होगा रेड कलर का यह एक मेजर डिफरेंस है जो की सबसे जादा लोगों को नहीं पता होता है यहीं पर लोग कन्फ्यूज होते हैं तो यह केवल महारास्टा में होगा इसके बाद अगर और कोई भी स्टेट है तो सीधे सब इंस्पेक्टर से वो इंस्पेक्टर ही बनेगा असिस्टेंट इंस्पेक्टर नहीं बनेगा अउनली इन महारास्टा देन इंस्पेक्टर की बात करें तो तीन स्टार इसके पास है लेकिन यह दोनों स्टेप रहेंगी जैसे यहाँ पर देखा सिर्फ एक स्टेप है असिस्टेंट में, इंस्पेक्टर में दोनों स्टेप और तीन स्टार इसके बाद आ जाते हैं Deputy Superintendent of Police देखो यहाँ से बड़ी रैंक आपकी स्टार्ट हो जाती है Deputy Superintendent of Police एक चीज़ आपको बता दूँ, DSP की अगर बात करें जिसको Deputy Superintendent of Police बोलते हैं इनकी रैंक में जो स्टार होते हैं पहली चीज़ तो यह स्टार कैसे होते हैं, वाइट स्टार होते हैं इससे नीचे की जितनी भी पोस्ट अभी तक आप लोगों ने देखी है सब में यलो स्टार लगाने होते हैं, कैसे पीले स्टार लेकिन यहाँ पर वाइट स्टार का यूज़ किया जाता है अब देखो अगर आप इनके बैजेस की बात करो तो यहाँ पर आप देखो एक खास तोर पर यह तीन स्टार लगे हुए है, यहाँ पर सीधे राज्य का नाम लिखा हुआ है मतलब कि कोई स्ट्रिप नहीं होगी, ना ही लाल स्ट्रिप है, ना ही ब्लू स्ट्रिप है यहाँ पर, अब देखो यहाँ पर एक चीज और समझनी है यह जो Deputy Superintendent of Police होता है, यही ACP के बराबर भी होता है बस difference क्या होता है, आप लोगों सना होगा ACP, Assistant Commissioner of Police और DSP, तो DSP और ACP दोनों बराबर है, बस पता है difference क्या होता है difference यह होता है कि लाइक मानलो यह ACP है, जैसे यह ACP है आप देख रहो, सेम बैज है, और यह DSP है, तो DSP से सेम बैज आपका ACP का मिल रहा है तो दोनों सेम इंसिगनिया है, सेम कैडर है, लेकिन सिर्फ difference इतना है कि जो ACP होता है, यह आपका Metro Cities में होता है जैसे कि दिल्ली हो गया, हैदराबाद हो गया, मुंबई हो गया, बैंगलोर हो गया यहाँ सब पर क्या है, यहाँ पर अगर यह तैनात होगा, तो यह क्या कहलाएगा Assistant Commissioner of Police कहलाएगा, अगर यह इसके अलावा, Metro Cities के अलावा है कहीं पर तो यह क्या कहलाएगा, DSP कहलाएगा, Deputy Superintendent of Police, अब आप कहोगे ऐसा क्यों difference है, मैं आपको बताता हूँ, Assistant Commissioner of Police का मतलब होता है कि Commissioner का Assistant है, तो यह Metro Cities में इस वज़े से ACP कहलाता है, क्योंकि Metro Cities में ही केवल Commissioner Office होता है, इस वज़े से Metro Cities में जब यह जाता है, तो यह ACP कहलाएगा, otherwise यह क्या कहलाएगा, यह सिर्फ और सिर्फ Deputy Superintendent of Police कहलाएगा, next इसके बाद आजिए, इससे उपर की पोस्ट होती है, जिसको बोलते है, Assistant Superintendent of Police, देखो, basically अगर बात करी जाए, Assistant Superintendent of Police की, तो यह Training Period के दोरान का Insignia होता है, जब एक IPS अधिकारी अपने Training Duration में होता है, तो First Year में उसको One Star मिलता है, जैसे कि यह आप देख रहो, यह One Star, that means कि यह इनका First Year है, जब यह Second Year में जाएंगे, तो यह 2 Star हो, इनको मिलेंगे, और जब यह Third Year में जाएंगे, तो इनको 3 Star मिलेंगे, लेकिन फर्क और क्या है, 3 Star तो पहले भी अभी थे, आपने देखे थे, ACP के भी लगे हुए 3 Star, फर्क यह है, कि ACP के badge के नीचे आप देख रहे हो, यहाँ पर राज्य का नाम लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर देखोगे, इनके badge में यहाँ पर IPS लिखा हुआ है, तो यह IPS कैडर आपका Start हो जाता है, ध्यान रखेगा, ठीक है, यहाँ से badge में सिर्फ और सिर्फ IPS लिखा मिलेगा आप पुलिस, और तब इनका badge है, इसमें एक अशोक emblem आ जाता है, यह देखे है, अशोक emblem और IPS लिखा ही रहेगा, अब जितने भी उपर के badges होंगे, सब में IPS लिखा आपको मिलेगा, नेक्स्ट है, इसके पास Superintendent of Police, जिसको SP बोलते हैं, SP का cadre जो होता है, जो इनका सिगनिया है, य एक अशोक emblem होगा, एक star होगा, और नीचे IPS लिखा रहेगा, यह देखे, यह देखे, यह देखे यहाँ पर, नेक्स्ट आ जाते है, SP के उपर होता है, SSP, Senior Superintendent of Police, आपको बता दूँ, इसी को कप्तान भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कप्तान बोलते हैं इसको, हिंदी में, तो यह जो Senior Superintendent of Police होता है, दो star होगे, एक अशोक emblem होगा, और नीचे IPS लिखा होगा, अब देखो, यह जो SSP है, SSP है, और साथ में DCP होता है, जैसे अभी आपने देखा था, कि ACP बराबर होता है, किसके, यहाँ पर आपने देखा, कि ACP आपका DSP के बराबर है, यहाँ पर आ Same Difference है, जो यह SSP है, यह Metro Cities को छोड़ कर कहीं पर भी अगर कप्तान की पोस्ट होगी, तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा, SSP, Senior Superintendent of Police, लेकिन अगर यह Metro Cities में यही पहुँच जाता है, तो यह Metro Cities में क्या कहलाता है, DCP कहलाता है, Deputy Commissioner of Police फिर यह कहलाता है, क्योंकि जाहिर सी इस बात है, जो Metro City है, महाँ पर Commissioner Office है, इस वज़े से क्या कहलाएगा, Deputy Commissioner of Police, तब ही आप देख रहे हो, तंगे में कोई भी फर्क नहीं है, आप देख रहे हो, रैंक में कोई भी फर्क नहीं है, यहाँ पर भी एक अशोक Emblem, दो स्टार और नीचे IPS लिखा हुआ है, और यहा पर आप देख सकते हो, तीन स्टार होंगे, ठीक है, और साथ में एक अशोक Emblem होगा, इसी तरीके दिये देखे, एक अशोक Emblem, तीन स्टार, और नीचे IPS लिखा रहेगा, इतना ही नहीं, यह जो पोस्ट है, यहाँ से वीकल मिलना भी स्टार हो जाता है, आपको आपका Personal वी इसकी गाड़ी है यह, और इसका केड़र तो आप यहाँ पर देखी रहे हो, साथ में यहाँ पर फ्लैक का भी एक डिफ्रेंस होता है, इसका फ्लैक आप देख रहा हो, ट्राइंगल शेप में होगा, अगर किसकी गाड़ी होगी, अगर गाड़ी होगी, डेपिटी इंस्प अलवान होती है और एक इस्टिक होती है डंडा होता है यह देख सकते हो एक स्टार और एक स्वार्ड और इस्टिक से क्रॉस बना हुआ है अब देखो इसकी गाड़ी अगर होगी आईजी की गाड़ी होगी तो इसकी गाड़ी में दो इस्टार हो जाते हैं और साथ में अभी की post होती इसको बोलते है additional director general of police in short इसको ADG के नाम से जाना जाता है अगर इसकी बात करें तो आप देखें यहाँ पर IG में क्या था IG में यहाँ पर आप देख सकते हो star था लेकिन अगर हम बात करें additional director general of जिसको ADG बोलते हैं यहाँ पर ashok emblem आ जाएगा और cross साजाएगा यह देखें और इसकी गाली की बात करें तो इसमें एक star और बढ़ जाएगा मतलब इसमें तीन star हो जाएगे यह देखें तीन star और साथ में जो flag है flag में क्या difference हो गया पूरा flat हो जाएगा flag अभी तक flag ऐसा था कटा था अब आप देखें रहो यह flag पूरा rectangular हो गया तो यह है assistant director general of police इससे उपर की जैसे ही आप post पे आओगे तो यह कहलाता है director general of police डीजीपी यह कहलाता है ठीक है अब देखो यहाँ पर अगर बात करी difference नहीं है दोनों का badge एक जैसा है मैं आपको बताओ पहले जो badge हुआ करता था director general of police का इसमें बीच में इक star लगा होता था लेकिन अब ऐसा नहीं है इस star को अटा दिया गया है badge दोनों एक जैसे होते हैं और ये भी तीन star वाली गाड़ी से ही चलेगा और इसके पास भी यही वाला flag रहेगा अब देखो यहाँ पर director general of police और आप देख रहे हो additional director general of police में फिर difference क्या है आप कहोगे सर वही गाड़ी है वही flag है वही badge है फिर अंतर क्या है post का मैं आपको बताता हूँ एक सबसे बड़ा सवाल है कि भाई आपको पता है यह रिशी कुमार शुकला है अगर मैं आपको ना बताता तो आपको पता ही न लगता अभी तक जैसे कि अभी आपको लग रहा था कि कोई common director general of police होंगे यह लेकिन यह रिशी कुमार शुकला है जो कि इस टाइम पे CBI के डिरेक्टर है और आप इनका insignia यहां से देख सकते हो यह एक आशोक emblem और एक यहां पर cross है बात आ रही है समझ तो यह जो CBI के directors होते हैं यह DGP post के ही होते हैं इसके बाद इससे उपर आते हैं देखो इससे उपर यह थोड़ी सी different post है और यह सबसे बड़ी post है इससे उपर कोई बड़ी post नहीं है ठीक है अब देखे डिरेक्टर इसको क्या बोलते हैं डिरेक्टर ओफ intelligence bureau IB का जो director होता है यह अपने आप में four star post होती है पहली दूसरी चीज यहां पर जो आपको ध्यान रखनी है यह अपने आप में पोस्ट नहीं है यह अपने आप में क्या है रैंक है पहली चीज ठीक है यह कोई post नहीं है क्योंकि अगर post होगी तो office time के according ही इसको क्या करना होगा असर्व करना होगा इस वज़े से इसको post नहीं माना जाता इसको rank माना जाता है तीसरी चीज जो intelligence bureau का director होता है इसकी salary और status किसके equal होते है गॉर्मेंट की secretary के बराबर होते है इसके बाद जो इसका insignia होता है वो equal to माना जाता है किसके armed forces के general के मतलब जैसे की air chief marshal है राकेश क कुमार बदोरिया उसी तरीके से आप देख रोक एड्मिरल है हमारे करमवीर सिंग और जो हमारे आर्मी जनरल है मुकुन नरावने उनके बराबर किये post है ठीक है तो जैसे इस टाइम पर हमारे director of intelligence bureau कौन है यह है अरविंद कुमार यह जम्मू कश्मीर के specialist रह चुके है जम के accordingly इनकी post नहीं है लेकिन इनका insignia जो है वो बहुत हाई है इनके armed forces के general के बराबर का इनका insignia है इस post पे अजीट डोवाल साब भी पहले serve कर चुके है तो यह सारी post थी जिनसके तहत मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप पहचानोगे उम्मीद करता हूँ आपको मैं ब क्यार बाबाए और आप यहां से देख सकते हो SSC लीजेंड स्टार्ट हो रहा है 15 मई से आप इसको जोइन कर सकते हो 6000 फीस है अगर आप वरुन 777 कोड का यूज करोगे तो आपको फीस पड़ेगी 2400 की अभी नहीं तो कभी नहीं सोचना किस बात का SSC होना ही होना है exam होना ह होना है बहुत जादा डिले नहीं होगा आप देख रहूं